दोस्तों, आज की recipe बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की recipe हमें हमारी बचपन की यादें दिलाने वाली हैं। दोस्तों, बचपन में हम सब की नानी और दादी हमें besan ke laddu खिलाया करती थी, तो आज मैं आप सबके लिए वो ऑथेंटिक पारंपरिक besan ke laddu की recipe लेकर आई हूँ, जिसे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से घर पर बनाया है और जिसे आप बच्चों को या बड़ों को कभी भी दे सकते हैं। ये प्रोटीन से भरे हुए हैं और एनर्जी से भरपूर हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए recipe शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम देसी घी। इस वक्त आंच बिल्कुल धीमी है। तो घी अब गुनगुना हो चुका है। इसमें हम डालेंगे 250 ग्राम besan और इसे हम धीमी आंच पर इसी तरीके से चलाते हुए भूनते रहेंगे जब तक कि इसका कच्चापन अच्छे से निकल ना जाए। ये शुरुआत में थोड़ा मुश्किल हो सकता है और आप चाहें तो इसमें घी की क्वांटिटी और ज़्यादा भी कर सकते हैं, बराबर भी रख सकते हैं कि जितना आपने besan लिया है उतना आप घी भी रख सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे घी थोड़ा कम लिया है क्योंकि ये बाद में जैसे जैसे सिकना शुरू हो जाता है, जैसे जैसे हम इसे भूनेंगे ये घी छोड़ने लगता है। तो आप देखिए, इसे भूनते हुए मुझे लगभग चार से पाँच मिनट ही हुए हैं और इसने अच्छे से घी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो इसे हमें लगभग पंद्रह मिनट तक चलाते रहना है। तो इसे धीमी आंच पर चलाते हुए मुझे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं besan का कलर चेंज हो गया है और इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो इसी वक्त हम इसमें दरदरा पिसा हुआ बादाम डालेंगे और काजू डालेंगे। ये बादाम और काजू भी मैंने 200-200 ग्राम ही लिए हैं। इसे मिक्सर में मैंने पल्स मोड पर चला लिया था, जिससे इस तरीके से ये कोर्सली ग्राइंड हो चुके हैं। तो हमने इसकी क्वांटिटी इक्वल रखी है, आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब इसे भी हम दो मिनट तक इसी तरीके से इसमें एक बार भून लेंगे। इस स्टेज पर काजू और बादाम डालने से ये भी इनके साथ अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं, तो इन्हें अलग से रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस तरीके से साइड को स्क्रैच करते हुए हम इसे भून लेते हैं और इसे भून कर हमें दो मिनट हो गए हैं। तो दोस्तों, इसी वक्त हम इसमें वन टेबल स्पून के करीब पानी के छींटे डालेंगे, जिससे ये laddu बहुत ही अच्छे बनेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल दानेदार इसका टेक्सचर हो गया है। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है। तो आप ये प्रोसेस मिस ना करें। और इस वक्त हम गैस भी बंद कर देंगे और इसे इस तरीके से चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, क्योंकि अगर हम इसे इसी गैस पर, इस कढ़ाई पर इसी तरीके से छोड़ देते हैं तो इसके जलने का डर रहता है। तो मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो चुका है, जिसमें अब मैं मिक्स करूंगी 200 ग्राम पीसी हुई चीनी। ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पे मिक्सचर अच्छे से ठंडा कर लिया है मैंने, उसके बाद ही हम इसमें चीनी मिक्स करेंगे। आप चाहें तो हाथों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसे मिक्स करने के लिए।
तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसके laddu बनाना शुरू करेंगे। laddu आप अपने मनपसंद आकार में बना सकते हैं, बड़े या छोटे, जैसा आप खा, आपके घर में खाना आप पसंद करते हैं उसी आकार में और उतने बड़े या छोटे आप बनाएं। तो अब हम इसके laddu बना लेते हैं। तो यहाँ पे ये एक laddu बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरीके से हम सारे laddu बनाकर तैयार करेंगे। दोस्तों, ये laddu एनर्जी से भरपूर हैं, जिसे आप छोटी-मोटी भूख में बच्चों को भी दे सकते हैं। ये शाम के वक्त या टिफ़िन में कभी भी आप इसे खा सकते हैं और अपने बच्चों को भी दे सकते हैं। तो ये हमारे दादी माँ के हाथों के besan ke laddu बनकर बिल्कुल तैयार हैं। मुझे उम्मीद है इसे खाने के बाद आप अपनी नानी और दादी के हाथों के बेसन के laddu को ज़रूर याद करेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की recipe आप सबको पसंद आई है और अगर आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।